गाइज़ अगर आप भी 3D zoom effect वाली वीडियो बनाना चाहते हो जो कि Instagram पर काफ़ी ज़्यादा वायरल होती है, तो गाइज़ आप किस तरीके से बना सकते हो, चलिए गाइज़ वीडियो को स्टार्ट करते हैं। लेकिन उससे पहले दोस्तों अगर आपने हमारे चैनल पर सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल पर नए हो तो गाइज़ सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक जरूर कर देना। चलिए गाइज़ वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो गाइज़ सबसे पहले आपको डिस्क्रिप्शन में एक ऐप का लिंक दूंगा दोस्तों, जो है ऐप का लिंक तो दोस्तों डिस्क्रिप्शन में फ़िलहाल नहीं मिलेगा, क्योंकि दोस्तों जो है Telegram चैनल पर आप ज्वाइन हो जाइएगा। मेरे Telegram चैनल पर आपको दोस्तों एक ऐप का लिंक मिलेगा जिसका नाम है दोस्तों CapCut, और दोस्तों एक और वीपीएन का दोस्तों जो है आपको लिंक मिलेगा, उसको दोस्तों आपको Download कर लेना है। जैसे आप Download करोगे दोस्तों इसको आपको ओपन करना है, और ओपन करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको दोस्तों देख सकते हो मैंने यहाँ पर दो प्रोजेक्ट सेलेक्ट करके रखे हैं। तो किस तरीके से आपको करना है वो भी मैं आपको जो है बताता हूँ। तो गाइज़ यहाँ से आपको जैसे इस पर क्लिक करोगे न्यू प्रोजेक्ट पर, आपको यहाँ पर आपकी गैलरी के सारे फ़ोटोज़ देखने को मिल जाएंगे। तो यहाँ से आपको जो भी आपके फ़ोटोज़ हो यहाँ से आप सिलेक्ट कर सकते हो। तो यहाँ से सारे फ़ोटोज़ आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हो जो भी आपको अच्छे लग रहे हैं। तो गाइज़ मैं यहाँ से कुछ इस तरीके से फ़ोटो सिलेक्ट कर लेता हूँ। फ़ोटो सिलेक्ट करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ से जो है इस पर क्रॉप वाले सेक्शन पर क्लिक कर कर यहाँ पर इसे क्रॉप कर लेना है। तो गाइज़ यहाँ पर नौ बाई छः का आप क्रॉपिंग लगा सकते हो। यहाँ पर दोस्तों आपको सबको नौ बाई छः वाला क्रॉप कर देना है क्योंकि ये परफेक्ट होता है। तो इस तरीके से आपको कुछ इस तरीके से सेटिंग वगैरह कर कर नौ बाई छः वाला क्रॉप लगा लेना है। तो नौ बाई छः वाला क्रॉप जैसे आप लगाओगे, यहाँ पर लगाने के बाद दोस्तों कुछ इस तरीके से ये फ़ोटो काफ़ी जूम है, तो इसको दोस्तों फ़िलहाल हम स्किप करते हैं। और इस तरीके से आपको नौ बाई छः वाले फ़ोटो वगैरह लगाने लेने। फ़ोटो वगैरह लगाने के बाद आपको करना क्या है दोस्तों, आपको करना सिंपल सा ये है कि नीचे आप यहाँ से साउंड वगैरह ऐड कर सकते हो। अगर साउंड वगैरह आप ऐड करना चाहते हो तो यहाँ से आप अपनी प्रोफाइल में जाकर भी साउंड ऐड कर सकते हो, या फिर दोस्तों आप इसमें से साउंड कोई सा भी साउंड ऐड ऐड कर सकते हो। तो यहाँ से फ़िलहाल अभी मैं साउंड ऐड नहीं करने वाला हूँ क्योंकि दोस्तों कॉपीराइट वगैरह आ सकता है, इस वजह से मैं साउंड वगैरह प्ले नहीं करके बताने वाला हूँ। यहाँ तक आपको काम कर लेना है। उसके बाद आपको क्या करना है, मैंने एक प्रोजेक्ट यहाँ पर ले रखा है, उसके बाद आपको बताता हूँ। जैसे आपने सारे कुछ फ़ोटोज़ यहाँ पर ले लिए, फ़ोटोज़ वगैरह लेने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको अपने फ़ोटो पर क्लिक करना है। जैसे आपका कोई भी फ़ोटो रहेगा उस फ़ोटो पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको वीपीएन यूज़ करना है। वीपीएन से दोस्तों आपको जो है इस ऐप को यूज़ करना है। वीपीएन पहले आप कनेक्ट कर लेना, तब जाकर दोस्तों आपको ये स्टाइल वाला फीचर यहाँ पर अनेबल देखने को मिलेगा। और दोस्तों अगर आप ओल्ड वर्जन यूज़ कर रहे हो CapCut का, तो इसे आप लेटेस्ट वर्जन में Download करना, तब जाके आपको दोस्तों जो ये इफेक्ट वगैरह देखने को मिलेगा स्टाइल वगैरह का। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे काफ़ी सारे यहाँ पर आपको इफेक्ट देखने को मिल जाएंगे, बट आपको दोस्तों यहाँ पर 3D zoom वाले इफेक्ट पर क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करोगे ये थोड़ा सा प्रोसेस लेगा, जनरेटिंग वगैरह होने लगेगी। तो गाइस इसको थोड़ा सा प्रोसेस कंप्लीट हो जाने दीजिएगा, और जैसे आप कंप्लीट प्रोसेस कर लोगे इस तरीके से आपको सब स्टाइल पर जाकर आपको सारे फ़ोटो में थ्री डी डिज़ाइन डाल देनी है। तो थ्री डी जूम डिज़ाइन आप डाल सकते हो। फ़ोटो पर आपको क्लिक करना है, स्टाइल में जाना है, स्टाइल में जाने के बाद थ्री डी इफेक्ट पर आपको चले जाना है, फिर आपको फ़ोटो पर क्लिक करना है, फिर स्टाइल में जाना है, फिर आपको थ्री डी जूम पर चले जाना है। जूम पर जाने के बाद दोस्तों आपको कुछ इस तरीके से सारा फोटो जनरेट हो जाएगा। जिसके बाद दोस्तों आपको बीच में ये लेयर देखने को मिल जाएगी। तो यहाँ पर दोस्तों ट्रांजिशन में आप जैसे ही क्लिक करोगे आपको कैमरे वाले सेक्शन पर जाना है और यहाँ पर आपको काफ़ी सारे ट्रांजिशन देखने को मिलेंगे अलग-अलग, जिसमें से आप जो भी आपको पसंद हो वो ट्रांजिशन आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हो। तो यहाँ से दोस्तों मैंने फर्स्ट वाला ट्रांजिशन ले रखा है, मुझे यही अच्छा लगता है। तो इस तरीके से आपको सब इस पर क्लिक करना है, सारे वाले मतलब सारे बटन पर आपको क्लिक कर कर यहाँ से ट्रांजिशन सेट कर लेना है। कैमरा वगैरह जो भी आप सिलेक्ट करना चाहते हो कर सकते हो। सिलेक्ट करने के बाद दोस्तों यहाँ से मैं एक कॉपीराइट साउंड को ऐड करता हूँ। जो भी नो कॉपीराइट साउंड जो होगा उसको मैं यहाँ से ऐड कर कर आपको साउंड भी प्ले करके दिखाऊंगा। तो चलिए यहाँ से मैं साउंड वगैरह सिलेक्ट करता हूँ। तो यहाँ से साउंड वगैरह हमने सिलेक्ट कर लिया है और एक्सट्रैक्ट साउंड, तो यहाँ से काफ़ी सारे आपको साउंड वगैरह देखने को मिल जाएंगे। तो यूअर साउंड में आपको जो भी आपके साउंड्स रहेंगे वो यहाँ पर शो हो जाएंगे। तो यहाँ से दोस्तों मैं एक विदाउट कॉपीराइट साउंड यहाँ से सिलेक्ट करता हूँ। तो फटाफट से यहाँ से मैं एक कोई सा भी जो भी नो कॉपीराइट साउंड रहेगा उसको यहाँ से आपको सिलेक्ट करता हूँ और फिर मैं आपको जो है प्ले करके बताऊँगा। तो चलिए मैं यहाँ से ढूंढ लेता हूँ यार, काफ़ी सारे, हाँ एक कॉपीराइट साउंड मिल चुका है। तो गाइज़ ये नो कॉपीराइट साउंड यहाँ से आपको ऐड कर लेना है और जैसे आप ऐड करोगे, ऐड करने के बाद दोस्तों कुछ इस तरीके से आप यहाँ से इसको पीछे भी कर सकते हो, इस ड्रॉप ड्रैग एंड ड्रॉप करके इसको आप पीछे कर सकते हो, आगे कर सकते हो। आगे करने के बाद दोस्तों जैसे आप क्लिक करोगे, क्लिक करने के बाद आपके सारा कुछ सेटिंग आपकी कंप्लीट हो चुकी है। जैसे इस वीडियो को आप प्ले करोगे तो प्ले करने के बाद बिल्कुल अच्छे तरीके से ये जो है डिज़ाइन देखने को मिल जाएगी आपको वीडियो के अंदर। तो गाइस देखना, मैं अपनी वीडियो को जो है प्ले करता हूँ। तो गाइस आपने देखा कुछ इस तरीके से आपके जो भी फोटो रहेगा वो जूम थ्री डी इफेक्ट में कन्वर्ट हो जाएगा। और कन्वर्ट होने के बाद अगर आपको इसकी लेंथ बड़ी लगती है तो आप इस पर क्लिक कर कर इसकी लेंथ को दोस्तों जो है छोटी कर सकते हो। इस तरीके से आप जो है छोटी कर सकते हो, इसको बढ़ा भी सकते हो। बट दोस्तों मैं रिकमेंड करूंगा आप इसमें 2.5 सेकेंड ही इसको दो सेकेंड दो पॉइंट फाइव सेकेंड ही आप इसको जो है रहने देना, ताकि आपके जो भी वीडियो रहेगी वो काफ़ी ज़्यादा अच्छी देखने को मिलेगी। तो एक बार और मैं आपको जो है साउंड वगैरह प्ले करके बताता हूँ। और दोस्तों बताने के से पहले एक और मैं आपको जो है इमेज वगैरह ऐड करके दिखा देता हूँ ताकि आपको कोई भी दिक्कत ना हो। और जैसे आप इस एंडिंग पर क्लिक करोगे, इस एंडिंग वाली वीडियो को आपको दोस्तों डिलीट कर देना, वरना इसमें दोस्तों जो है इसका इंट्रो वगैरह देखने को आपको मिल जाएगा। तो गाइस एंडिंग वाली वीडियो पर आपको क्लिक कर कर एंडिंग वाली वीडियो पर एंड कर देना है।
एंड जैसे आप करोगे एंड वाले वीडियो को डिलीट कर देना है और ये एंडिंग हो चुकी है। अब यहाँ पर दोस्तों आपको प्लस वाले आइकन पर क्लिक कर कर आप कोई सी भी अगर एक इमेज सिलेक्ट करना चाहते हो यहाँ से इमेज आप सिलेक्ट कर सकते हो। तो यहाँ से दोस्तों जो है इमेज वगैरह फ़िलहाल हम सिलेक्ट नहीं करने वाले हैं। तो जैसे आप सिलेक्ट करोगे इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद स्टाइल वाले ऑप्शन पर जाकर 3D जूम पर क्लिक कर देना है और जूम कर कर आपको छोड़ देना है। साथ के साथ जैसे आप इस प्लस वाले बटन पर क्लिक करोगे आपको कैमरे में जाना है और कैमरा 3D इफेक्ट आपको यहाँ से सिलेक्ट कर लेना है। जैसे आप एक बार सिलेक्ट कर लोगे आपकी सारी वीडियो जो है कंप्लीट हो जाएगी और आप यहाँ पर दोस्तों जो है सेव वाले बटन पर क्लिक कर कर इस वीडियो को सेव कर सकते हो। तो उससे पहले एक बार और मैं आपको जो है वीडियो प्ले करके दिखा देता हूँ। तो गाइस आप देख सकते हो कितनी अच्छी तरीके से हमने जो है वीडियो डिज़ाइन कर दी है। अगर दोस्तों आपको वीडियो पसंद आई होगी, इसी तरह की इंटरेस्टिंग वीडियोस अगर आप देखना चाहते हो तो गाइस हमें यूट्यूब चैनल पर सब्सक्राइब करना मत भूलना। Thank you guys.